पैल्प हम आपको मिल्क कोड़र मुख कोड़र मुखंग करना कर दिखा हlor स्वादिश और अपने टो डूप कर लूटी अब आपको इसमें डालना है तीन से चार चमज देशी घी तो देखिए मैं इसमें चार मेडियम चमज घी के डाल देती हूं तो देखिए फ्रेंड्स मैंने अपनी कडाई में दूठ डाल दिया है और इसमें तीन से चार चमज घी के डाल दिया है और अब हम लेंगे एक कटोरी मिल्कौडर तो देखिए वैने क्टोरी मिल्कौडर लिया हैं जो कि मैं इसमें आडगर लोंगी और अब मैं इसे अपने धूर के अंदर अच्छे से मिला दूँगी तो देखिए फ्रेंड्स मैं इसी इसी तरह हिलाती रहूंगी ताकि ये निचे की तरफ लगे नहीं तो देखिए मैंने इसमें थोड़ी सी एलाईजी डाल दी हैं तो अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा फूट कलर आप चाहुत इसी पानी में विलाकी भी डाल सकते हो लेकिन मैंने इसे वैसे ही डाल दिया है अब मैं इसी इसी तरह हिलाती रहूंगी ताकि ये फूट कलर इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए इसमें ज्यादा फूट कलर की ज़रूरत नहीं होती बिल्कुल जरा सा फूट कलर काफी अच्छा कलर कर देता है ये आपको किसी भी नॉर्मली दुकान से मिल जाएगा आप अप अच्छुन की दुकान से इसे भी लेकरा सकते हो तो अब मैं इसे इसी तरह हिलाती रहूंगे लड़ू तो आपने बहुत खाई होंगे लेकिन यह लड़ू अगर एक पार आप बना कर खाएंगे तो आपकी फैमिली के हर मेंबर को बहुत पसंद आएंगे तो देखिए आप देख सकते हो इसकी कंडिशन थोड़ी सी गाड़ी हो चुकी है आप इसे मैं इसी तरह हिलाती रहूंगी ताकि यह थोड़ा सा गाड़ा और हो जाए बस प्रैस आपको एक बात का खास त्यान रपना है कि आपको इसे हिलाने से बिल्कुल बंद नहीं होना है आप इसे इसी तरह हिलाते रहेंगे तो आपकी मिल्क और दूद निचे कि तरह लगेगा नहीं और आपके लड़ू बहुत स्वादिश्ट और अच्छे बन कर तयार होंगी तो फ्रेंट्स आपको इसे 10-15 मिन तक इसी तरह हिलाते रहना है यह है बहुत ही जल्दी बनने वाले मिठाई हैं क्योंकि आप अगर दूद भून कर मिठाई बनाएंगे तो उसमें आपको 2-3 खंटे अराम से लग जाते हैं बाकी दूद की पॉइंटेडी भी देखी जाती है कि दूद आपके पास कितना है लेकिन दूद को दूद की मिठाई बनाने में काफी टाइम लगता है इसलिए मैं आपको फटा-फट मिल्क पोड़र से बना कर दिखा रही हूँ हूँ भी मिल्क पोड़र से बहुत ही जल्दी बन जाती है आपकी मिठाई भी और जो ये लड़र्डू में बनाकर दिखा रही हूं यह भी बहूत पह–छल्दी बनकर तयार हो जाते हैं तो आपको इसी इसी तरह हिलाती रहना है जब तक यह है आपका डो टाइट नहीं हो जाता, I mean मिठाई के कंडिशन में नहीं आ जाता तो फ्रेंट्स में से इसी तरह हिलाती रहूंगी यह हमारा जो मिल्क और वह अच्छे से पकड़ी जाएगा और यह है बिल्कुल मिठाई जैसे कंडिशन में आ जाएगा दिरे दिरे लेकिन आपको इसी हिलाने से बिल्कुल नहीं रुखना है अगर आप इसे हिलाना बंद कर देंगे तो नीचे की तरफ लग जाता है तो फ्रेंट अगर आपको स्वादिश्ट और अच्छी मिठाई खाने है तो थोड़ इसी तो मेहनत करने ही होगी क्योंकि मेहनत करने की बाद हमें बहुत ही अच्छा लगता है खाना इस मिठाई में आप जितनी भी मेहनत करेंगी उतनी ही आपकी मिठाई बहुत ही स्वादिश्ट और अच्छी बन कर तैयार होगी तो जैसे कि आप देख रहे हैं मैं इसी तरह हिलाती जा रही हूँ आपको इसे तरह हिलाते ही रहना है तो फ्रेंट्स अब आप देख सकते हैं यह बिलकुल मिठाई की कंडिशन में तयार हो चुका है अब मैं इसे बंद कर दोंगी तो देखें फ्रेंट्स अभी यह थोड़ा डोहब को थोड़ा ऐसा लग रहा होगा कि काफी पतला है लेकिन यह बिलकुल मिठाई की कंडिशन में तयार हो चुका है अभी हम इसे फैला कर थोड़े देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे ताकि यह ठंडा होने के अगर आपके पास हो तो आप इसे फैला लिया है अच्छे से तो देखें फ्रेंट्स मैं इस पर लगाऊंगे अब थोड़ा सा सिल्वर फोईल ताकि यह दिखने में भी अच्छी लगे और खाने में भी इसका स्वाद और बढ़ जाए यह उप्शनल है अगर आपके पास ह तो आप इसे ट्राइ किजिएगा वरना रहने दीजिए आप इसे ड्राइफूट से भी सजा सकते हैं तो देखें फ्रेंट्स आप देख सकते हैं कि मैंने इस पर सिल्वर फोईल लगा लिया है और अब हम इसे ठंडा होने के लिए थोड़ देर के लिए रख देंगे आप अब नचाओ तो इस पर ड्राइफूट भी लगा सकते हो यह ओपिशनल है जो आपके पास घर पर ड्राइफूट अवलेबल हो वहीं आप इसे गार्नियस के लिए इसके उपर लगा सकते हों तो देखें इसे 10-15 मिंट के लिए ठंडा होने के लिए रख देती हूं मैंने इ तो यह कटर भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप इसे चकुटा भी काट सकते हैं तो फ्रेंट्स मैं इसी कटर से इसे कट करके दिखाऊंगी इससे हमारी मिठाई का सेप तो अच्छा आएगा ही साथ में हमारे बच्चे भी बड़े खुश होकर खाएंगे क्योंकि उन्हें स्टार बहुत पसंद रहते हैं इसे कट कर लिया है आप देखी अब मैं अपनी मिठाई को नीची की तरफ निकाल लूँगी तो देखे आप देख सकते हैं इसका कितनी अच्छी सेप आई हुई है तो इसी परकार मैं आपनी सभी मिठाईयों को कट कर लूँगी तो देखे दूसरी को भी मैंने इसी तरह कट कर लिया है देखे फ्रेंट्स एके करके सभी मिठाईयों को हमें इसी परकार कट कर लेना है तो देखिए फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमने सभी मिठाईयां कट कर ली हैं अब हम इसके उपर एक बादाम लगा देती हैं तो देखिए डिखिए मैंने सभी मिठाईयों पर कितनी अच्छी तरह आपने बादाम लगा दिये हैं आप देख सकते हो यह दिखने में जितनी अच्छी दिखने में भी बहुत ही टैस्ट है और बहुत ही बढ़िया बनी हुई है तो फ्रेंट्स इसे एक बार आप ट्राइज जरूर कीजिएगा और बताईए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी यह जरूर बताईएगा हमें कम तो फ्रेंट्स अगली एक ऐसी ही नवी वीडियो एक साथ से आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार